हेलो दोस्तों, House Planner two channel में आप सब लोगों का स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त आर्किटेक्ट महिपाल। मैं आज आप लोगों को लेकर आया हूं जिस प्लॉट की साइज है तीस फीट बाई पचास फीट है, नॉर्थ फेस है, उत्तर दिशा की तरफ हमारा मुख रहने वाला घर का। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर बात करते हैं हमारी प्लॉट की चौड़ाई की, जो कि हमारी यहाँ से लेके यहाँ तक है वो हमारे पास है थर्टी फीट है। तीस फीट हमारे पास प्लॉट की चौड़ाई है और जो हमारी प्लॉट की लंबाई है यहाँ पीछे से लेके यहाँ सामने तक वो हमारे पास है फिफ्टी फीट है। पचास फीट हमारे पास प्लॉट की लंबाई है। तो तीस इंटू पचास हमारे पास टोटल प्लॉट का एरिया हो जाएगा। नॉर्थ फेस है, उत्तर दिशा की तरफ हमारा इसका मुख है और जो हमारा प्लॉट है वो सिर्फ एक ही तरफ से ओपन है, वो सामने से, बाकी तीनों साइड की और की प्रॉपर्टी है। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारे पास सबसे पहले यहाँ पर बाउंड्री वॉल आ रही है और इस बाउंड्री वॉल पर हमारे पास आ रहा है दस फीट का मेन गेट। इस मेन गेट को हम जैसे ही खोलते हैं तो पहुंचते हैं पार्किंग एरिया के अंदर, जो कि हमारे पास चौदह फीट आठ इंच लंबाई के अंदर है। ठीक है, चौदह फीट आठ इंच यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा पार्किंग रहेगा। और यहाँ से अगर बात करते हैं तो ग्यारह फीट है, तो ये हमारा पार्किंग है। और पार्किंग के इस तरफ चलते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों छः फीट नौ इंच चौड़ाई के अंदर हम जैसे ही दो तीन स्टेयर अप करते हैं तो हमारे पास बना हुआ पोर्च है। और इस पोर्च के इस तरफ हमारे पास पश्चिम दिशा के अंदर यहाँ पर जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है यहाँ पर सात फीट पाँच इंच बाई अठारह फीट पाँच इंच का ये हमारा इस टाइप से कुछ गार्डन बन जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर पोर्च हो जाएगा और यहाँ पर स्टेप हो जाएंगे और यहाँ पर हमारी कार वगैरह खड़ी हो जाएगी। तो अगर बात करते हैं सामने की लुक की तो कुछ इस टाइप से इसका सामने का ये लुक होगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि दोस्तों कि तीनों तरफ अदर प्रॉपर्टी है, तो हमने तीनों तरफ से हमारे प्लॉट में से ढाई ढाई फीट की पैसेज हमने छोड़ रखी है। देखिए बाउंड्री वॉल के बाद में ढाई फीट का पैसेज छोड़ना है हमारा पूर्व दिशा के अंदर। और पीछे की अगर बात करते हैं दक्षिण दिशा के अंदर तो यहाँ पर भी ढाई फीट की जगह छोड़नी है और यहाँ पर फिर यूटिलिटी एरिया रहा है। और इधर करते हैं बात पश्चिम दिशा की, तो यहाँ पर भी ये देखिए ढाई फीट चौड़ाई के अंदर हमने पैसेज छोड़ रखा है। ठीक है, ताकि घर के अंदर कभी भी कोई वेंटिलेशन वगैरह की दिक्कत ना आए। तो अब यहाँ पर देखिए दोस्तों वापस दस फीट का मेन गेट, पार्किंग, यहाँ पर पोर्च और ये हो गया हमारा गार्डन। अब इस पोर्च के जैसे आगे चलते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास आ रहा घर का मेन डोर चार फीट का। इस मेन डोर को हम जैसे ही खोलते हैं तो पहुंचते हैं डाइनिंग और लिविंग एरिया के अंदर, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट बाई चौदह फीट है। ग्यारह फीट इंटू चौदह फीट का हमारा डाइनिंग और लिविंग एरिया और इसी के अंदर हमारा स्टेयर केस है। यहाँ से अप करेंगे और यहाँ पर डाउन हो जाएंगे। सवा तीन फीट बाई सवा तीन फीट का हमारे पास स्टेयर केस का लैंडिंग है। और इस डाइनिंग और लिविंग एरिया की चार फीट की विंडो हमारी यहाँ पर सामने निकल रही है। आप डाइनिंग और लिविंग एरिया इस तरफ आते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों साढ़े तीन फीट का दरवाजा और ये हमारे घर का फर्स्ट बेडरूम आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट बाई बारह फीट है। बारह फीट यहाँ से लेके यहाँ तक और ग्यारह फीट यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा बेडरूम हो गया, जिसकी एक चार फीट की विंडो हमारी सामने निकली और एक चार फीट की विंडो उत्तर दिशा सॉरी पूर्व दिशा के अंदर निकल रही है। बेडरूम से बाहर आते तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ढाई फीट का दरवाजा और कॉमन टॉयलेट बना हुआ, जिसके हमारे पास साइज है पाँच फीट बाई सात फीट एक इंच है। पाँच फीट यहाँ से लेके यहाँ तक और सात फीट एक इंच यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा कॉमन टॉयलेट हो गया, जिसका दो फीट का वेंटिलेशन पूर्व दिशा के अंदर निकल रहा है।
कॉमन टॉयलेट से बाहर आते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों साढ़े तीन फीट का दरवाजा और ये हमारा घर का आ रहा सेकंड बेडरूम, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट बाई बारह फीट। ग्यारह फीट यहाँ से लेके यहाँ तक और बारह फीट यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा बेडरूम हो गया, जिसकी एक चार फीट की विंडो पूर्व दिशा के अंदर और एक चार फीट की विंडो पीछे दक्षिण दिशा के अंदर निकल रही है। बेडरूम से बाहर आते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों साढ़े तीन फीट का दरवाजा और ये हमारा किचन आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है आठ फीट बाई ग्यारह फीट है। आठ फीट यहाँ से लेके यहाँ तक और ग्यारह फीट यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा किचन हो गया, जिसकी एक चार फीट की विंडो पीछे निकल रही है और एक चार फीट की विंडो इधर पश्चिम दिशा के अंदर निकल रही है। और इस किचन के अटैच के अंदर यहाँ पर देखिए दोस्तों हम जैसे पीछे जाते हैं तो यहाँ पर ढाई फीट का दरवाजा और ये हमारी यूटिलिटी एरिया बना हुआ, जिसकी हमारे पास साइज रहने वाली है साढ़े छः फीट बाई चौदह फीट दो इंच। छः फीट छः इंच यहाँ से लेके यहाँ तक और चौदह फीट दो इंच यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा यूटिलिटी एरिया हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको इसको एक साथ दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों नॉर्थ उत्तर दिशा, दस फीट का main gate, parking, porch, garden हो जाएगा। घर का मेन डोर, डाइनिंग और living area, staircase, bedroom, toilet, bedroom और किचन। और यहाँ पीछे की साइड ढाई फीट का ओपन पैसेज, यहाँ पर यूटिलिटी एरिया, यहाँ पर ढाई फीट का पैसेज और इधर पूर्व दिशा के अंदर भी ढाई फीट का हमने पैसेज दे रखा है। तो चलिए एक बार मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हम लोग सामने स्टार्ट हो रहे हैं और पीछे की ओर चल रहे हैं। अगर ये डिज़ाइन आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो अपने दोस्तों के बीच में, अपने परिवार के लोगों के बीच में शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन आती है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।